बेबी इसको कौन छोड़ता है? हाड इविन, फ्रांकर, तुम्हें मदर की जरूरत है पर ये बेबी शांत नहीं है ये शुरार्टी है फेको फ्रांकर, मैं संभाल लूँगी हमारे ओर्फनेज में कौन आ रहा है? स्वागट है इस पर ध्यान मत दो फ्रांकर, हाड इविन, मैं तुम्हें सिंडी से मिलाना चाहती हूँ तुम्हारी नई मॉम फ्यू, मेरे दुख के दिन खतम बच्चो, ये हमारा नया घर है तुम्हें पसंद आया? एक सेकिंड, मैं दर्वाजा खोलती हूँ वो चाबी कहा है? वो हमेशाख हो जाती है क्योंकि मॉम संभाल नहीं पा रही हमें उनके मदद करनी होगी सुपर विलन्स के सामने कोई परिशानी बड़ी नहीं होती एक गिंते ही बहुत अच्छे पार्टनर आपको क्या लगता है? मॉम, ओ नहीं तुम्हें दर्वाज़े का क्या हाल कर दिया है उपस, क्या ये ऐसे नहीं करते ठीक है, चलो अंदर आजाओ घर में स्वागत है और अब हॉलिडे सर्प्राइज उनकी नहीं मॉमी ज़ादा इमेजिनेटिव नहीं है ये जगा कितनी बोरिंग है पर सिंडी के सर्प्राइज खतम नहीं होते इस एंटेटेनर का स्वागत करो ये कुछ मज़तार है बैट बॉय, मेरा दोस बहुत खुशी हुई कि तुम आई ये लो फ्रैंकर, अपना वक्त लो बाकी काम बैट पर छोड़ दो लगता है एंटेटेनर का आइडिया फेल हो गया पर मैं बच्चो को उदास नहीं कर सकती वो बहुत मस्ती कर रही है बैट बॉय, ये आवाज किसी लगी तुम्हें अपनी हर अच्छाई की खीमत चुकानी पड़ेगी और अब फॉलिडी टेवल पर मेरी गो राउंड ओ नहीं एंटेटेनर को बचाना होगा ये पेरेंटिंग वाली बुक इसके बारे में क्या कहती है मेस, इन्हें बताओ कि वल्थ खतम हो गया बस बच्चो, बैट बॉय के जाने का वल्थ हो गया है आपके काम के लिए शुक्रिया जल्दी मिलेंगे बिल्कल नहीं मैं एंटेटेनर का काम छोड़ रहा हूँ बच्चो, ये तुम्हारे लिए है क्या तुम खुश हो ओ, नहीं मॉमी आप अपने बिकार प्रेजेंच रख सकती है टीनेजर्स को खुश करना मुश्किल है खास कर अगर वो बच्पन से ही विलेंज हो प्रैंकर, हाड इविन खाओ क्या हमें ये खाना होगा बिल्कल नहीं वेटर, हमारे लिए कुछ गरम लाओ जरूर अब ठीक है ओ हाँ, मैं अनियन रिंग्स का केंग हूँ और मैं स्पाइसी चिली की कुईन हूँ ये स्वादिश्ट है जाती हूँ, तुम ये कैसे खा रहे हो खुशी से क्या आप भी ट्राइ करना चाहोगी मॉमी खैर, अगर तुम कहते हो तो ओ हाँ ये हॉट रियाक्शन है पच कर सब छुप जो इस स्नैक में आग की कमी थी शुक्रिया मॉम हाडिविन, मार्शमेलो लेकर आओ मार्शमेलो स्पक गड़ मुझे फैमिली पिक्निक पसंद है चीक है अब और स्पाइसी फूड नहीं हाडिविन ये तुम्हारा कमरा है ये अराम गायक है, है ना मेरा पूरा सपना सच हो गया सूपर विलेन इस पेंक इंटीरियर में नहीं रह सकती चलो हाडिविन देखो ये यूनिकॉन बेड है और ये प्यारे कॉपकेक्स कितने प्यारी है तुम्हें एक दूसरे के लिए ही बने हो तुम्हें हसना नहीं चाहिए प्रैंकर तुम्हें अभी दग अपना रूम नहीं देखा तुम्हें क्या लगता है हनी डाइनसौर्स ओ नहीं ये बखवास है ठीक है तुम अराम करो मैं जल्दी आ जाओंगी बुरा मत मालो प्रैंकर बेर से बच कर पाड़ी क्या भशी नहीं आ रही ओ हाँ अब देखना प्रैंकर फी ये ज्यादा हो गया ये लो अब कैसा लगा लगता है इंटीरियर ज्यादा देख उप्सूरत नहीं रहेगा हल्क मोट शुरू हो गया लड़ो मारो पेखो सुपर विलिन्स इस काम में बराबर नहीं है ही ये कैसी अवाज है क्या चल रहा है फ्यू चलो ब्रेक लेते है ओ मॉमी हाई तुम इस गंधिकी में रहना चाहते हो ओ हाँ सुपर विलिन्स को लड़ाई पसंद होती है मुझे इस जगा को सही करना होगा नहीं नहीं कुछ में मत चुना ये गंधिकी विल्कुल सही है ओ फ्लीज मॉफ हाँ बच्चों के लिए क्या क्या करना पड़ता है सुपर विल्लेंस को भी सीफने की ज़रूरत है ये बच्चे रुको कुछ कॉपी करने के लिए है क्या पक्का कुछ नहीं है ये ग्लासेस तुम पर अच्छे नहीं लगते और वो फोल्डर्स फेक दो नहीं थीस मुझे जाने दो प्रिंसिपल आ गई अच्छी टाइमिंग है हार्डी में फ्राइंकर उसे जाने दो अभी मैं तुमारी मदर को बुला रही हूँ मिस सिंडी आपके बच्चे काबू से बहार हो गई है मैं अभी आती हूँ मिस जूलिया खै लगता है किसी ने ज्यादा मस्ती कर ली है सब चुप चुप खड़े रहो मौम आ गई है तुमने ऐसा करने के बारे में सोच अभी कैसे और प्रिंसिपल भी डाट रही है ये सब कब खतम होगा मिस्टि जैक्सन क्या आप ठीक है हम आपको विकेशन और बोनस देंगी और तुम्हें सजा मिलेगी और कुछ भी पुरा मत करना ठीक है मिस्टि जैक्सन सजा हमें नहीं आपको मिलेगी पार्क में फैमिली वॉक इस याच और क्या हो सकता है जब तक बच्चे बॉम्ब न ले आए बॉम्ब्स कोई खिलोने नहीं होते मदर हमेशे सब कुछ बिगार क्यों देती है पर सूपर विलन्स के पास समिशा बैक अप लान होता है मॉमी हम फैमिली में आकर बहुत खुश है काम बन गया मॉमी ध्यान नहीं दे रही थी वो बहुत भोली है और अप लान का सबसे जरूरी हिस्सा पहले ये बॉम्ब था अब ये बॉल है क्या मैं इससे खेल सती हूँ मॉम्ब जरूर एक आम बॉल में क्या खत्रा होगा अब उन्हें बस खेलने के लिए कोई चाहिए ही तुम क्यास करो ये बॉम्ब है वो कितने दरफोग है वो चोटे से बॉम्ब से दर गए नहीं इससे दूर हटा ये क्या है फिर से वो दो नो चलो खतरना गेम को खतम करे और सेप्टी का लेक्चर शुरू करे सुपर विलन को पाला असान गाम नहीं है काश मुझे थोड़ा आराम मिल जाता जब शहर सो जाता है तो प्रैंक्स जग जाते है स्वीट ड्रीम्स बॉम्ब हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है चलो चले मारकर बच्चों के लिए है सुपर विलन असली टाटू बनवाते है मॉम को ये पक्का पसंद आएगा उन्हें आर्ट पसंद है है ना तुम बच्चे यहाँ पर हो मैं थोड़ी देर सो गई थी ओ तुम चोटे शेतान तुमने अपने मदर पर पिक्चिस बनाई है मैं से पुरा मिटा दूँगी हाँ हाँ मा खोशिश करो ये काम नहीं कर रहा ये किस तरह का पर्मनेंट मारकर है ये मेरे चेहरे पर भी लग गया है तुम्हें सज़ा मिलेगी बच्चों अपने कमरे में जा एक टाटू मशीन ओ नहीं मुझे उन्हें अपने साथ काम पर ले जाना पड़ रहा है बस जुब बैठे रहो सिंडी की पहली क्लाइंट आ गई अराम से बैठी एक ब्यूटी पार्लर क्या मदर इस से ज्यादा बोरिंग जॉब नहीं जून सकती थी पर हर चीज से निकलने का एक तरीका होता है प्रैंकर क्या तुम मिरे साथ हो मॉमी आपसे कोई मिलने आया है और ये ज़रूरी लगता है अब कुछ बुरा होने से कोई भी नहीं रोख सकता चलो शुरू करते हैं चलो इस लेडी को दिखाए की असली कुपसूरूती किसे कहते है सुपर विलन्स बिजली के रफ्तार से काम करते है हो गया उप्स मॉम आ गई जल्दी अपनी जगा पर जाओ हे भगवन तुमने ये क्या कर दिया ये आईपी क्लाइंड इसे कभी नहीं भूलेगी ओ नहीं ये क्या बस घबराओं मत हम इसे खीक कर सकते है ये किसी काम के नहीं है बच्चो बस बहुत हुआ ये बस एक मजाग था मॉम गुसमत करिए जब बच्चे ग्राउंड में खेल रहे थे तो मॉम अपने काम में थोड़ा ब्रेक ले रही थी उनकी अंदर ये सब करने की ताकत कहां से आती है वो बिना था के घंटों तक भाग सकते है ओ नहीं कोई सिंडी का पीछा कर रहा है ये अच्छी बात नहीं है उसका पर्स ऐसे ही पड़ा है चोर इस बात का फाइदा उठाएगा ही ये मेरा है अलर्ट मॉमी को कोई परिशान कर रहा है उसका पीछा करो प्रैंकर वो बतमाच बश नहीं पाएगा इतनी जल्दी इस बात की है दोस्ट सूपर विलन से भहस करने में कोई फाइदा नहीं है पर हमें पर्स वापस ले लेना चाहिए काश पच्चे सही सलामत हो वो आ गए मॉम हम आपका पर्स ले आए और रास्ते में हमने कुछ और छिन लिए जो चाहिए चल लो अपनी उमीद है मत बढ़ाओ चलो इन्हें यहीं छोड़ देते है एक और बेर सूपर विलेंस का शिकार बन गया पर उसे अभी भी बचाया जा सकता है फ्रांकर दो देखो मॉम हमारे ले किती मेहनत कर रही है शायद अब हमारे बड़े होने का बक्त आ गया है अब सही कह रही हो हार डेविन पर सिंडी हार नहीं मानने वाली चाहे वो कैसे भी हो ओ ठीक है मैं ये ट्राइ करने जा रही हूँ मॉमी आप कहा है आज से हम दुनिया के सबसे अच्छे बच्चे बन कर दिखाएंगे वाँ क्या बगलाव है आपने कौन से आसिट में छलाग लगाई है तुम कौन हो मुझे मेरे बच्चे वापस दो कोई बात नहीं एक असली फैमली आपको वैसी ही पसंद करती है जैसे आप है इन दोनों में से आपको कौन भैतर लगा प्रैंकर या हार्ड इविन हमें कमेंट्स में बताए इस वीडियो को लाइक जरूर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को दबाए ताकि आप टूम टूम वाउ में सूपर विलन्स के बारे में नई कहानियों को मिस ना करें